श्री गनेशाय नमहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिधी लेकर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत प्रभावित करती है और इसके अकॉर्डिंग हमारा दिन अच्छाया बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तों ये दिन आपके लिए बेहतरिन रहेगा इस दिन आपको धनकी कोई कमी नहीं होगी आपक पुत्र पुत्रियों का सुख भी प्राप्त होगा आपकी संतान इस समय में आपके कहे में रहेगी आपको सपोर्ट करेगी आपको कोई बड़ी खुशकबरी भी दे सकती है इस समय में मित्रों का भी आपको सपोर्ट मिल रहा है मित्र आपकी सहायता के लिए आगे आएंग इस समय में सरकारी अधिकारीओं के साथ आपका उठना बैठना होगा। और ये सब आपके लिए लखी साबित होगा भूमी से आप इस समय में धन एकत्रित कर पाओगे इस दिन पर अगर आप नई भूमी लेते हो तो वो आपके लिए भागेशाली साबित होगी ये समय विद्यार्थियों के लिए भी बेहतरीन रहेगा पंचमभाव पर दुष्टी होने से आप इस समय में पढ़ाई में कॉंसेंट्रेट कर पाओगे अपने लिए सही फैसले ले पाओगे टीचर्स का और परिवार का सपोर्ट भी आपको जरूर मिलेगा जिन स्टूडन्स की पढ़ाई रुक गई थी वो दोबारा से एक नई शुरुआत कर सकते है और जब वो नई शुरुआत होगी तो आप कभी रुकोगे नहीं अगर सेहत की बात करे तो इस समय में आपकी सेहत अच्छी रहेगी स्वस्त्र होगे पुरानी बीमारियों से छुटकारा मिल सकता है इस समय में आपकी चुस्ती स्पूर्ती देखने वाली होगी काम करने की गती बढ़ेगी काम करने की क्षमता बढ़ेगी मन भी प्रसंद रहेगा इस समय में व्यापारियों को खास लाब होने वाला है ये दिन आपके लिए खास रहेगा अगर आप इस दिन कोई प्लान करते हो तो उसमें सफलता जरूर मिलेगी इस समय में निवेश करने से आपको चार गुनातक मुनाफा हो सकता है इस समय में आपको अपने मित्रों का, सहकारियों का और साथ ही साथ बिजनेस पार्टनर्स का भी पूरा लाब होगा जिनकी मदद से आप अपने काम को आगे बढ़ा पाओगे इस समय में आपको विदेश से बढ़ा लाब हो सकता है विदेशी जमीन से धन कमाने का मोका भी इस समय में आपको मिल सकता है इस समय में जो students competitive exams देना चाहते हैं उनके लिए भी ये दिन काफी शुब सावित होने वाला है इस दिन आप कुछ प्लान करोगे तो उसमें काम्याभी आपको जरूर मिलेगी इस दिन आपके लिए सफेद और ब्लैक कलर का इस्तेमाल करना अच्छा रहेगा और इस दिन आठ अंक आपके लिए लखी सावित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है के आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते, इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है, जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़त है, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं, दोस्तो ध्यान रखे, जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे, और उनको उनकी जगय पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाएं, उस स्थान पर रखे, अगर देखने में अच्छी लग रही है, तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी, तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे, साथ ही दोस्तो एक और बात है, जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है, हमारे घर आ सकती है, वो हम घर के उपर रख देते हैं, लेकिन वो चीज़े तो काम में नहीं आती, हमारे जीवन पर वो चीज़े बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है, क्योंकि ये चीज़े हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी, इस वज़े से घर के चछत सामान हमेशा रख दिया जाता है, वो जगाई ऐसी है, कि सामान को खीची लेती है, वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही, अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं, तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है, जी हाँ, सीडियों के नीचे कूडा, आकबाड अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वेज़े से मालक्षमी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्षमी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उ आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल ब और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़ी चीड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीड़ों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है दोस्तों मुख्य द्वार भी हमेशा साफ सुत्रा रखें मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्य द्वार को साफ सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तो वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में हैं बस वहाँ तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उने भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटें नहीं कर पाते साफ नहीं रख पा जाता है कि ये तस्वीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटना ये घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर के हम पर प्रभाव डाल रही ह तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्ष्मी जी का प्रभेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद